हेलो फ्रेंड्स, LawSikho के YouTube चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगा trademark के बारे में कि trademark क्या होता है, trademark एक्ट क्या है। देखिए, जिस नाम के साथ आप बिजनेस करते हैं, ट्रेड करते हैं ना, उसको हम बोलते हैं trademark. बहुत ईजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करता हूं मैं। Trademark को आप ऐसे लो, ट्रेड और मार्क दोनों अलग-अलग वर्ड को लेके चलो। ट्रेड का मतलब होता है बिजनेस, मार्क का मतलब होता है किसी नाम के साथ आप उस बिजनेस को कर रहे हो। जब ये एक साथ जुड़ जाते हैं तो इसको हम बोलते हैं trademark. मतलब जो आपके बिजनेस का नेम है, जिससे आप ट्रांजैक्शंस करते हो, उसको हम बोलते हैं आपके बिजनेस का trademark. अब इंडिया के अंदर ये trademark लॉ कब आया, कौन से रूल्स एप्लीकेबल है इंडिया के अंदर। देखिए, 1940 के पहले इंडिया के अंदर कोई भी trademark लॉ नहीं था। अब इंडिया के अंदर trademark एक्ट 1999 है और इंडिया के अंदर trademark रूल्स लागू होते हैं 2017 के हिसाब से। पहले trademark रूल्स आए थे 2002 के अंदर, उसके बाद ये सेकंड अमेंडमेंट आया है 2017 के अंदर। अभी trademark रूल्स क्या होते हैं, देखिए trademark रूल्स क्या होते हैं कि जो trademark है ना, उसके एप्लीकेशन का प्रोसेस कैसे रहेगा, कैसे फाइल करनी है, कितने टाइम पीरियड में मिलेगा, क्योंकि एक्ट तो लॉ को डिफाइन करता है, रूल्स बताते हैं प्रोसेस को। तो ये दोनों चीज़ों की जानकारी होना, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं या लॉयर हैं जो IPR के अंदर प्रैक्टिस करना चाहते हैं, नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं क्या trademark की सही में ज़रूरत है। जी हाँ, आज मैं अपने नाम के साथ बिजनेस कर रहा हूँ। Let suppose जो डोमिनोज का मालिक है, मैकडोनल्ड्स का मालिक है, रिलायंस के मालिक है, टाटा के मालिक है, तो उन्होंने अपनी कंपनी की एक brand वैल्यू बनाई है, गुडविल बनाई है। आज वो अपनी ब्रांडिंग के ऊपर खर्च करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। अगर उनके नाम को कोई और यूज़ करने लग जाएगा तो वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। इसलिए कंपनीज फाइल करती है trademark, वो IPR अटॉर्नीज को हायर करती है, उनको अच्छा खासा पे करती है, जिनसे वो लोग उनके ट्रेडमार्क्स को रजिस्टर्ड करते हैं। फिर वो मार्केट के अंदर रेगुलर चेकअप्स भी देखते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि फर्म का नाम, कंपनी का नाम कोई और पर्सन, कंपनी या फर्म यूज़ कर रही है। अगर ऐसा होता है तो वहाँ पे रजिस्टर्ड trademark होल्डर केस भी फाइल कर सकता है। तो इसलिए trademark का होना ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि आपने बिजनेस को बहुत अच्छा ग्रो करा है, आपके पास रजिस्टर्ड trademark है, सारे राइट्स है, तो आप फ्यूचर के अंदर अपने trademark को सेल भी कर सकते हो। तो trademark आपकी एक असेट है। अब हम बात करते हैं जो trademark लॉ है, जो इंडिया के अंदर जब इसको लाया गया एंड अब इसकी डिमांड कितनी बढ़ गई। देखिए, अब इंडिया के अंदर है ना बहुत ज़्यादा trademark की डिमांड बढ़ चुकी है। 2019 के अंदर 3.5 लाख से ज़्यादा trademark एप्लीकेशन इंडिया के अंदर फाइल करी गई थी। 3.5 लाख बहुत बड़ा नंबर होता है। हर साल ये बहुत तेज़ी से ग्रो हो रहा है एंड 2025 के आते आते माना जा रहा है कि इंडिया में हर साल 6 लाख से ज़्यादा एप्लीकेशन फाइल होंगी सिर्फ trademark की ही। तो ये बहुत अच्छा स्कोप है, trademark का कंसेप्ट भी बहुत अच्छा है एंड अगर आप एक यंग लॉयर हैं, स्टूडेंट हैं, तो आपको डेफिनेटली इसकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, हमने आई प्लीडर्स के ऊपर बहुत सारे ब्लॉग्स trademark के ऊपर इस समय अपलोड करे हुए हैं। आप हमारी वेबसाइट आई प्लीडर्स को विजिट करके सारे ब्लॉग्स को रीड कर सकते हैं एंड आपको इस चीज़ की नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, उसके लिए thank you.